Hello everyone, welcome to core learning. तो हम लोग का जो आज नया टॉपिक शुरू हो रहा है उसका नाम है civil disobedience movement. ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इसमें वो सब कवर किया हुआ है इसमें, तो जल्दी जल्दी कवर करेंगे इसको हम लोग, ठीक है। तो civil disobedience movement जो है वो शुरू होता है, इसकी कहानी शुरू होती है 1928 से। 1928 में कलकत्ता सेशन होता है कांग्रेस का। उस कलकत्ता, कलकत्ता सेशन में जो नेहरू पैक्ट होता है वो पास हो जाता है। जो मोतीलाल नेहरू जी का एक पैक्ट आया, साइन होता है, डिमांड रहता है, वो पास हो जाता है। और डिमांड इनका रहता है डोमिनियन स्टेटस के लिए, कि ये चाहते थे कि हमें डोमिनियन स्टेटस मिल जाए ब्रिटिश की तरफ से। लेकिन कुछ यंग लीडर थे जैसे सुभाष चंद्र बोस हो गए और जवाहरलाल नेहरू हो गए, तो इनका डिमांड ये था कि हम डोमिनियन स्टेटस की बात क्यों करें ब्रिटिश के सामने, हम चाहें तो पूर्ण स्वराज की भी बात कर सकते हैं कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, हमें डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए अब। लेकिन कुछ लीडर ऐसे भी थे जैसे महात्मा गांधी हो गए, मोतीलाल खुद हो गए, ये कहते थे कि नहीं, इस टाइम ये वो समय नहीं आया है अभी कि हम गवर्नमेंट से पूर्ण स्वराज की बात कर सकें, तो इस वक्त हम लोगों को डोमिनियन स्टेटस के साथ ही चलना होगा और इसके लिए अभी हम लोग को अपना डिमांड या मूवमेंट शुरू करना होगा। तो इसके बाद गांधी जी कहते हैं कि ब्रिटिश को दो साल का समय दिया जाए और डोमिनियन स्टेटस के ऊपर विचार करने का कि ये हमें देंगे या नहीं। अगर नहीं देते हैं तो फिर हम इस पर कोई अपना नया मूवमेंट शुरू करेंगे जिसका नाम था civil disobedience movement. तो इस बात पे फिर जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि हमें जब पूर्ण स्वराज की मांग नहीं कर रहे हैं और हम सिर्फ डोमिनियन स्टेटस की बात कर रहे हैं, तो फिर हम ब्रिटिश को दो साल का समय क्यों दे रहे हैं, हम दो साल का वेट क्यों करें। तो फिर आपस में टसल शुरू हो जाता है। तो इनके प्रेशर की, जवाहरलाल नेहरू सुभाष चंद्र बोस की प्रेशर की वजह से जो कांग्रेस है वो फिर दो साल की बजाय एक साल का समय देती है ब्रिटिश को डोमिनियन स्टेटस के ऊपर विचार करने का, सोचने का। तो 1929 में, 1928 में तो ये होता है कि एक साल का समय दे दिया गया है ब्रिटिश को कि डोमिनियन स्टेटस आपको देना है या नहीं देना है, इस पर विचार करके अपनी रिपोर्ट वापस कीजिए। तो उनकी तरफ से कोई रिजल्ट नहीं आता है, ब्रिटिश की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है। तो 1929 में लाहौर का सेशन होता है जिसके प्रेसिडेंट होते हैं जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो 1929 में लाहौर के सेशन में एक रेजोल्यूशन पास होता है कांग्रेस की तरफ से और उस रेजोल्यूशन का नाम होता है फिर पूर्ण स्वराज। जबकि 1928 वाले में बस डोमिनियन स्टेटस की बात होती है। तो किस रेजोल्यूशन में कौन सी बात होती है इसको थोड़ा ध्यान रखने वाली बात है, पेपर में कभी पूछ सकता है इस तरह से कि पूर्ण स्वराज की बात कौन से सेशन में हुई थी, तो लाहौर सेशन में 1929 में हुई थी। तो यहाँ बात हो गई पूर्ण स्वराज की। फिर थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1929 को जवाहरलाल नेहरू क्या करते हैं, रावी नदी के किनारे तिरंगा होस्ट करते हैं रात को और इंकलाब जिंदाबाद का स्लोगन वहाँ वो लगाते हैं। उसके बाद 1930 को, अब जब बात हो गई कि पूर्ण स्वराज तो अब चाहिए, हमारा रिजोल्यूशन तो ये निकला था कांग्रेस का कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए, तो गांधी जी इसको फॉरवर्ड करते हैं, इस मूवमेंट को आगे बढ़ाते हैं। तो 1930 अभी तक 1929 दिसंबर की बात हो रही थी, अब जनवरी 1930 की बात हो रही है कि जो गांधी जी होते हैं वो क्या करते हैं, to carry forward the mandate Gandhi presented 11 demands to the government. Important, अब 11 डिमांड ये गवर्नमेंट के सामने रखते हैं गांधी जी कि हमारा ये ये डिमांड है, पूर्ण स्वराज का जो रेजोल्यूशन था उसमें हमारे ये ये डिमांड है, तो उसमें 11 डिमांड होता है। और गांधी जी कहते हैं कि दो आ, समय है आपके पास दो महीने का, या तो आप इसको एक्सेप्ट कीजिए या तो इसको रिजेक्ट कीजिए। और उस 11 डिमांड में से सबसे इम्पोर्टेंट था एक एबोलिशन ऑफ सॉल्ट टैक्स, ठीक है। गवर्नमेंट की तरफ से इस बार भी कोई रेस्पॉन्स नहीं आता है, गवर्नमेंट इसको एकदम इग्नोर कर देती है। 2 मार्च 1930 को गांधी जी वाइस राय को इन्फॉर्म करते हैं अपने प्लान के बारे में कि हम मूवमेंट शुरू करने जा रहे हैं। और इसी के साथ साथ उनका कुछ डायरेक्शन पब्लिक के लिए भी होता है कि पब्लिक को क्या करना है। तो वो पब्लिक से ही डिमांड करते हैं कि अब आप शराब की दुकान में या जो फॉरेन क्लॉथ्स की दुकान है उसके बाहर आप आंदोलन करेंगे, किसी को दुकान में नहीं जाने देंगे और कम्प्लीटली बॉयकॉट होगा फॉरेन शराब का भी और कपड़ों का भी, सारे जितने भी गुड्स हैं। उसके बाद पब्लिक से ये कहते हैं कि अब आप टैक्स भी नहीं देंगे, आ, आप टैक्स नहीं देंगे, अब शराब और कपड़ों की दुकान में, फॉरेन गुड्स की दुकान के सामने आंदोलन करेंगे। जो लॉयर्स हैं वो प्रैक्टिस छोड़ेंगे अपना कोर्ट से, जो टीचर्स हैं वो रिजाइन करेंगे, जो प्रोफेसर्स हैं वो रिजाइन करेंगे और जितने भी गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं वो सब लोग रिजाइन करेंगे। तो इस बार जब ये मूवमेंट शुरू होता है civil disobedience movement, तो मास इनके साथ भीड़ लगा के आ जाती है और इनका, इनके एक बार कहने पे जो जिस पोस्ट पे होता है वहाँ से वो रिजाइन कर देता है। स्टूडेंट कॉलेज छोड़ देते हैं, बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं, टीचर्स स्कूल छोड़ देते हैं, प्रोफेसर्स कॉलेज छोड़ देते हैं और साथ ही जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स होते हैं वो वहाँ से रिजाइन कर देते हैं। जो आर्मी होती है वो अपने लोगों पे फायर करने से मना कर देती है कि हम फायर नहीं करेंगे। तो हर जगह ये आंदोलन शुरू हो गया होता है। अब ब्रिटिश हो जाती है परेशान, ठीक है। फिर 12 मार्च को 1930 में गांधी जी स्टार्ट करते हैं अपना मार्च। कहाँ से शुरू करते हैं ये? तो साबरमती, साबरमती नहीं, साबरमती से शुरू करते हैं आश्रम से और डांडी तक होता है। तो आश्रम कहाँ शुरू होता है ये? साबरमती आश्रम से डांडी तक 240 मील चलते हैं ये और इनके साथ चलता है 78 मेंबर का ग्रुप, ठीक है। कहाँ से शुरू होता है डांडी मार्च? तो डांडी मार्च शुरू होता है साबरमती आश्रम से डांडी तक। कब शुरू होता है ये? 12 मार्च 1930। तो अगर हम भूल भी जाएं डेट तो जो इससे हम याद कर सकते हैं, जब हम कहते हैं ना डांडी मार्च कब शुरू होता है, तो डांडी मार्च से ही हम मार्च को याद कर सकते हैं कि 12 मार्च को ये शुरू होता है। उसके बाद ये 6 मार्च को पहुंचते हैं डांडी, 5 मार्च को पहुंचते हैं वैसे तो, तो 5 मार्च को डांडी पहुंचते हैं, लेकिन 6 अप्रैल 1930, 6 अप्रैल 1930 Gandhi broke the salt law by picking up salt at Dandi. तो 6 अप्रैल को ये डांडी मार्च, ये डांडी सॉरी सॉल्ट लॉ तोड़ते हैं हाथ में नमक लेके और शुरू हो जाता है। फिर वहाँ से गांधी जी क्या करते हैं, वहाँ से civil disobedience movement शुरू हो जाता है। जैसे ही गांधी जी हाथ में नमक लेते हैं मूवमेंट तुरंत स्टार्ट हो जाता है। तो अगर पूछे मूवमेंट कब होता है तो सो 6 अप्रैल से मूवमेंट शुरू हो जाता है। मार्च कब शुरू होता है तो 12 मार्च को डांडी मार्च होता है, ठीक है। डांडी मार्च शुरू होता है 12 मार्च को, 6 अप्रैल को पहुंचते हैं ये, 6 अप्रैल से मूवमेंट शुरू हो जाता है।
फिर Gandhi ji asked the people to make salt and to violate the salt law and also to resign from the government office. ये चीज़ पहले बताया जा चुका है कि गांधी जी फिर लोगों से कहते हैं कि अब आप अपने अपने घर में नमक बनाएंगे, जो जिस जगह पे है वहीं पर इस लॉ को तोड़ेगा और साथ ही साथ गवर्नमेंट ऑफिस सबको रिजाइन करना है। अब कोई भी आदमी, कोई भी हिंदुस्तानी अब इनके साथ नहीं खड़ा होगा, ब्रिटिशर्स के साथ नहीं खड़ा होगा, ठीक है। तो जब ये गांधी जी जब हाथ में नमक ले लेते हैं तो जगह जगह पूरे इंडिया में कुछ इंपॉर्टेंट लीडर होते हैं कांग्रेस के, उन्होंने भी साथ में किस किस जगह पे ये सॉल्ट लॉ तोड़ा था उनके बारे में जान लेते हैं। पहले हैं सी राजा गोपालाचारी, ये तंजोर कोस्ट पे थे, वहाँ सॉल्ट लॉ तोड़ा था इन्होंने। फिर है पी कृष्णा पिल्लई, ये कलिकट बीच पे तोड़े थे इन्होंने सॉल्ट लॉ को। खान अब्दुल गफ़ार खान, ये पेशावर में एक्टिव थे इस मूवमेंट को लेके। और उसके बाद है अंबिका कांत सिन्हा, ये बिहार में थी। और लास्ट है और सबसे इंपॉर्टेंट है सरोजिनी नायडू, ये धरसाना में थी। तो जो लीडर जहाँ पे था वहीं वो एक्टिव था और इस मूवमेंट का जुड़ा हुआ था। अब जैसे यूपी, बिहार और मध्य प्रदेश के पास समुद्र नहीं, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो हम, मेरे पास तो समुद्र नहीं है, हम नमक कहाँ से लेंगे, हम कहाँ से सॉल्ट को तोड़ेंगे। तो वो पब्लिक के मास के पास जाते थे, मास को एक्टिव एक्टिव करते थे इस मूवमेंट के लिए और उनको बताते थे मूवमेंट के बारे में, लोगों से जुड़ने के लिए आपस में एकता बनाते थे और ये कहते थे कि मास आप पार्टिसिपेट कीजिए, क्योंकि ये इस बार का जो आंदोलन था वो कंप्लीट मास का ही आंदोलन था, इसमें लीडर का कुछ काम नहीं था। जब तक मास नहीं जुड़ती तो लीडर इसमें कुछ नहीं कर पाते। तो जो लीडर जहाँ था वहीं वो एक्टिव था। अब इस मूवमेंट का क्या इम्पैक्ट होता है, स्वदेशी ये सॉरी जो civil disobedience movement चल रहा था इसका इम्पैक्ट क्या होता है। तो पहला इम्पैक्ट है import of foreign clothes and other item fall. तो जो इम्पोर्ट्स था, इम्पोर्ट था जो फॉरेन गुड्स का, जैसे कपड़े हो गए जो कपड़े बन के आते थे बाहर से, फिर शराब जो आती थी वहाँ से फॉरेन की, इन सब के सारे इम्पोर्ट्स पे इम्पोर्ट्स जो होने लगे वो कम होने लगे, क्योंकि डिमांड ही ख़त्म हो गई और डिमांड ख़त्म हो गई तो वो अपने आप में कम हो गया। Government suffered a loss of income from the liquor excise and land revenue. लोग टैक्स देने से मना कर दिए थे गांधी जी, टैक्स नहीं देना है किसी को। शराब के दुकान के बाहर, कपड़े के दुकान के बाहर लोगों को कहा गया था कि अब आंदोलन करो, किसी को दुकान में जाने नहीं देना है। और तो उससे इनका एक्साइज से पैसा आना बंद हो गया। गांधी जी के कहने पे लोग टैक्स देना बंद कर दिए, रेंट देना बंद कर दी, जो जमींदार थे वो ब्रिटिश को पेमेंट करना बंद कर दिया, लैंड रेवेन्यू में भी इनका बहुत सारा लॉस हो गया ब्रिटिश का, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, ये कब की बात है, ये तो छः अप्रैल की बात है कि छः अप्रैल को आंदोलन शुरू हुआ। इस तरह का हर जगह आंदोलन चला था, लीडर जगह जगह प्रोटेस्ट कर ही रहे थे, इम्पैक्ट हो गया। उसके बाद चार मई को, चार मई नाइनटीन थर्टी में ही, नाइनटीन थर्टी में ही गांधी जी को पकड़ लिया जाता है और गांधी जी चले जाते हैं जेल। अब गांधी जी जब जेल चले जाते हैं तो उस वक्त गांधी जी जब मूवमेंट शुरू कर रहे होते हैं तभी वो कहते हैं कि अगर मैं जेल चला जाऊं तो जो लोकल लीडर से, मास से कहते हैं कि जो लोकल लीडर है आपको उनको ओबे करना है, उनके इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना है। तो जब गांधी जी को जेल हो जाता है तो ये मास और भड़क जाता है मास और भड़क जाता है तो लोग और स्प्रेड हो जाते हैं जगह जगह। फिर ये आंदोलन को एक जो गांधी जी की लीडरशिप जब चली जाती है, बाकी लोकल लीडर आते हैं, तो ये मास और तेज़ी से आग की तरफ भड़कना शुरू हो जाता है। तो 25 जनवरी को, 25 जनवरी 1931 को फिर गांधी जी को बिना किसी कंडीशन के छोड़ दिया जाता है। इनको लगता है कि बिना कंडीशन के गांधी जी को छोड़ते हैं, मास को कंट्रोल करते हैं, जगह जगह लाठीचार्ज होती है, बहुत लोगों का सर फटता है, बहुत लोग मर भी जाते हैं। तो 25 जनवरी 1931 को गांधी जी को बिना किसी कंडीशन के रिलीज़ कर दिया जाता है। उसके बाद 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन पैक्ट साइन होता है। ये इसको दिल्ली पैक्ट भी कहते हैं, गांधी इरविन पैक्ट जो है इसको दिल्ली पैक्ट भी कहते हैं। इसमें कुछ डिमांड गांधी गांधी जी की तरफ से होता है, कुछ डिमांड इरविन की तरफ से होता है। तो जो गांधी जी का डिमांड होता है उस पर इरविन कौन कौन सी बात पे एग्री होता है एक बार वो देख लेते हैं। तो गांधी जी का जो पहला डिमांड होता है release of all the political prisoners not convicted for the violence. तो इस बात पे एग्री हो जाता है इरविन की जितने लोग उन सारे पॉलिटिकल प्रिजनर को छोड़ दिया जाएगा जिन्होंने वायलेंस नहीं किया था या वायलेंस में एक्टिविटी जिनकी नहीं थी, तो उनको छोड़ दिया जाएगा। इस पर इरविन एग्री हो जाते हैं। उसके बाद remissions of all the fines not yet collected, जितने भी फाइन्स अभी तक कलेक्ट नहीं किए गए हैं उनको छोड़ दिया जाए, तो इस पर भी इरविन सॉरी एग्रीड हो जाते हैं। और किस पे एग्री होता है वो, return of all the lands not yet collected, तो जितने भी ज़मीन अभी तक कलेक्ट नहीं किए गए थे उनको भी छोड़ दिया था ज़मींदारों के पास या किसानों के पास, इस पर भी एग्री हो जाता है। फिर right to make salt in the coastal village for the personal consumption not for sale, ठीक है, जैसे बेचने के लिए नहीं लेकिन अपने कंजप्शन के लिए हम नमक बना सकते हैं, इस बात पे भी एग्री हो जाता है। विड्रोवल और of withdrawal of emergency ordinance, जितने भी इमरजेंसी ऑर्डिनेंस उस वक्त लगे रहते हैं ना सिविल मूवमेंट के टाइम में कि बिना किसी ट्रायल के आप किसी को भी कैद कर सकते हो, कहीं से किसी को भी उठा के लेके जा सकते हो, तो उस इमरजेंसी ऑर्डिनेंस को ये कहते हैं कि अब वापस ले लीजिए, अब ऐसा कोई ऑर्डिनेंस नहीं रहेगा। तो इस पर भी इरविन जो होता है वो एग्री होता है। लेकिन दो ऐसे डिमांड जो एग्री नहीं करता है इरविन, और इसी बात पे आज तक कुछ लोग गांधी जी को कोसते भी हैं कि गांधी जी चाहते तो ऐसा होता वैसा होता, लेकिन वो कौन कौन से थे? Gandhi Irwin turn down two of the Gandhi Gandhi's demand. कौन कौन सा? पहला कि police inquiry into the police sorry public inquiry into the police excess, कि पब्लिक कोई इंक्वायरी नहीं की जाएगी, जो जितने भी मूवमेंट के वक्त जो जो काम ब्रिटिशर्स ने किए, कहाँ कहाँ लाठीचार्ज किया, क्योंकि आंदोलन जो था वो नॉन वायलेंस था, फिर भी इन्होंने लाठीचार्ज किया था, बहुत लोग मारे गए थे, तो उस पर कोई इंक्वायरी नहीं होगी। तो इंक्वायरी करने के बाद गांधी जी कहे थे, लेकिन इरविन कहता है नहीं ये नहीं होगा, इंक्वायरी नहीं की जाएगी। ठीक। दूसरी बात, गांधी जी ने कहा था कि भगत सिंह, जो भगत सिंह की फांसी है उसको फांसी से हटा के लाइफ सेंटेंस सुना दिया जाए, इनको उम्र कैद सुना दिया जाए। तो इरविन कहता है कि नहीं, इस बात को भी नहीं माना जाएगा कि भगत सिंह को की जो फांसी है अब वो नहीं रुकेगी, इनको तो अब फांसी दी जाएगी, इनको उम्र कैद नहीं दिया जाएगा। लेकिन फिर भी गांधी जी थोड़ा सा कैजुअली रहते हैं उस वक्त भी। और गांधी जी किस बात पे डिमांड, जो इरविन की जो डिमांड जिस पे गांधी जी एग्री कर जाते हैं, Gandhi on the behalf of Congress agreed on, किस बात पे एग्री हो जाते हैं कि ये कहते हैं ठीक है हम सस्पेंड कर देंगे इसको, अपने मूवमेंट को, civil disobedience movement को हम सस्पेंड कर रहे हैं, और जो आपकी डिमांड है, आप मेरी डिमांड को मान गए तो अब हम आपकी डिमांड को मान रहे हैं और हम इस मूवमेंट को अब ख़त्म कर रहे हैं। उसके बाद किस बात पे मांग करते हैं, to participate in the next table round table conference. और गांधी जी मान जाते हैं कि अब हम नेक्स्ट जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है इस पर हम पार्टिसिपेट करेंगे। अब पहले वाले में तो पहला जब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होता है उसमें गांधी जी जेल में होते हैं तो उसमें पार्टिसिपेट कर नहीं पाते हैं। तो इरविन कहता है कि ठीक है आप नेक्स्ट राउंड टेबल में आप पार्टिसिपेट कर कीजिएगा, तो उस डिमांड को ये मान जाते हैं। लेकिन जो ये भगत सिंह वाली बात है, अगर गांधी जी उस वक्त ये सोचते कि नहीं भगत सिंह को बचाना है और हम ये मूवमेंट वापस नहीं लेंगे या कुछ भी कहते, लोग ऐसा सोचते हैं कि ऐसा गांधी जी कुछ भी कह देते कि हम मूवमेंट वापस नहीं लेंगे जब तक भगत सिंह को नहीं छोड़ा जाएगा, या एक बार कोशिश करते भगत सिंह को बचाने का तो शायद भगत सिंह बच जाते। तो 29 मार्च 1931 को गांधी जी कराची पहुँचते हैं। रास्ते पर उनको काले झंडे दिखाए जाते हैं इनके विरोध में कि आप भगत सिंह को नहीं बचा पाए। और ये कराची सेशन जो होता है वो एक स्पेशल सेशन होता है क्योंकि कांग्रेस हमेशा दिसंबर टू दिसंबर ये एक साल पे अपना सेशन चलाती थी। लेकिन इस वक्त इरविन पैक्ट साइन हुआ था गांधी जी के साथ, उस पैक्ट को इंश्योर करने के लिए, इंश्योर का मतलब होता है पब्लिकली घोषणा करने के लिए, पब्लिकली इन्फॉर्म करने के लिए एक सेशन चलाया जाता है, स्पेशल सेशन, कराची सेशन कहते हैं उसको। तो इंपॉर्टेंट है ये, कराची सेशन कब होता है? Nine, twenty nine March nineteen thirty one को होता है। और ये क्यों किया जाता है? तो गांधी इरविन पैक्ट को पब्लिकली इन्फॉर्म करने के लिए, प्लस दो और इनके रिजोल्यूशन निकलते हैं। एक होता है फर्स्ट रिजोल्यूशन जो होता है उसको कहते हैं फंडामेंटल राइट्स, और दूसरा इकोनॉमिक प्रोग्राम के लिए। तो फंडामेंटल राइट्स कौन कौन से राइट्स का डिमांड रहता है इनका? पहला आता है फ्री स्पीच एंड प्रेस, दूसरा right to form association, right to assemble, इकट्ठा होने की आज़ादी, और equal rights, equal legal rights irrespective of caste, creed and sex, बिना किसी भेदभाव के सबको इक्वल राइट्स मिले। तो ये सारे रिजोल्यूशन निकलते हैं का-, कराची सेशन में, ठीक है। तो इतना ही था civil disobedience movement में, चीज़ों को बार बार पढ़ेंगे और जितनी भी चीज़ें ग्रीन से हाईलाइट की हुई है ना, जो ग्रीन से हाईलाइट की हुई डेट्स है, इन सब डेट्स को एक बार याद रख लेंगे दिमाग में। सेशन का ये मूवमेंट कब शुरू होता है, कहाँ से मार्च शुरू होता है, कहाँ तक जाता है, किस डेट में वहाँ पहुँचते हैं, आंदोलन कब शुरू होता है, कौन से लीडर कहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे थे, कहाँ से सॉल्ट लॉ को ब्रेक कर रहे थे, इन सब चीज़ों को एक बार अच्छे से देख लेंगे। फिर हम लोग अपना नेक्स्ट टॉपिक शुरू करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू।